इस वीडियो में मैं आप से बात करूँगा सबसे पहले तो राजिस्थान में जिन भरतियों परिक्षाओं के रिजल्ट आ चुके है तो उनके डिवी को लेकर सी एम भजलाल सर्मा ने क्या का है और उसके बाद मैं बात करूँगा आपके 15 तारीकों अजिनस्त बोड यानि की RS MSSB बोड दोड़ा चार भरति परिक्षाओं के परिणाम जारी होंगे इसके अलावा दो परिक्षाओं की एंसर की भी जारी होगी और भी कलेंडर भी जारी होंगे और भी क्या क्या अपडेटे आने वाली है उसके बारे मैं जानकरी दूँगा इसलिए वीडियो को बिना Skip के Complete देखे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करे चैनल जरूर सब्सक्राइब करे क्योंकि आपको इस यूटूब चैनल पर राजिस्थान एक्जाम से जुड़ी पलपल की अपडेट दी जाएगी चाए वो फिर अधिनस्त बोड की हो या फिर RPSC द्वारा आय इनके रिजल्ट तो आ चुके हैं लेकिन अभी तक इनकी DV सुरू नहीं हुई है तो DV विभाग के द्वारा सुरू करने पर अधिनस्त बोड ने तैयारिया है वो सुरू कर दी है अधिनस्त बोड ने मतलब की सूचना साए कि जैसे कि कल आपको मैंने बताया था अधिनस्त डाटा उनको चाहिए ते विभाग को वो हम देंगे उसके बाद जल्दी सुरू हो जाएगी तो अब CM भजनलाल शर्मा ने इन DV को लेकर और रिजल्ट को लेकर क्या का है उसके बारे मैं पहले जानकारी दूँगा और उसके बारे मैं आपसे जानकारी दूँगा आपको कि पन-रह तारीको अधिनस्त बोड़ द्वारा कितने बरदी परिक्षाओं के रिजल्ट आने वाले हैं और कितनी बरदी परिक्षाओं की एन्सॉर की आने वाली है तो जैसकर कि आप देख सकते हैं यहाइश प्रस्टूप से लिखाबा है कि मुख्यमंत्री ने लिभ भरत जिलाल सर्माकन का कहना है कि एक लाग सरकारी नौकरिया देनी है इसके लिए अपना कारे शुरू कर लीजिए समान पदों पर समान पतरता लागू करने के लिए नियमों में एक रूपता लाने के निर्देश यानि कि जो छोटी-छोटी बर्तिया होती है जिन में समान पद होते है तो उने के लिए एक ही परिक्सा आयोजित कीजिए जैसे कि अब आप पटवारी देख लीजिए जैसे कि आपको मालूम है पटवारी बर्ति परिक्सा एक जल्दाय विबाग द्वारा भी करवाई जाए और एक रासुख विबाग द्वारा ही करवाई जाएगी तो दोनों के लिए जो शेलेबस से वो समान है पटवारी भरती भी समान है तो फिर अलग-अलग विबाग द्वारा की जाया रही है इससे अच्छा है कि एक ही आयोजित हुए इसके लिए पेपर और उसके बाद जैस से सलक्षन लेना है वो लीजिए तो इस तरह से जो भरतिया होती है उसमें समय की बच्चत हो सकती है ऐसा कहना है जैसे कि आप देख सकते हैं समय संसादनों और सर्म कर सदूकियों करते हुए एक साथ आयोजित करे छोटी भरतिया इस पर श्रूप से यह लिखावा है कि मु नोकरिया देकर युवाओं के सपनों को पूरा करने के लिए हर संबोव परियास कर रही है भरतियों को शमयबद और पारदर्शी तरीके से पूरा करने के लिए सबी विबागों को मिसन मोड पर कारे करने के निर्देस दे दिये गए हैं भरतियों में तेजी लाने के लिए CM की अध्यक्स्ता में बनेगी CS की अध्यक्स्ता में बनेगी उचस्तरिय कमेटी अब आप यहां देख सकते हैं यहां सपर स्थूप से लिखावा है कि मुख्य मंतरी ने बर्तियों की परगती को नियमित अंतराल पर समिक्षा के लिए मुख्य सवच्चिव की अधियस्ता में उच्छिस्तरी कमिटी बनाने की निर्देश दिये उन्होंने का ये कमिटी बर्तियों में वेवारी बदाओं को दूर करने के लिए आउसिक दिशाद निर्देश देने और नियमित मोनेटरिंग का कारे करेगी अब जिन बर्ति परिक्साओं हो चुकी है उनके रिजल्ट और डोक्यूमेट वेरिफिकेशन को लेकर अधिनेस्त बोर्ड को और आर्पीसी द्वारा जो आयोजित हुए उन सभी एक्जाम को लेकर सीयम भजनलाल सर्मा ने क्या का है उसके बारे में जान करी देता हूँ तो आप देख सकते हैं या इस पर श्टूप से लिखावा है कि मुख्यमंतरी स्री सर्मा गुरुवार को मुख्यमंतरी काराले में विबिन विबागों में बर्तियों की स्तिती के समय में आयोजित समिक्सा बैटको शंबोधीत कर रहे थे उन्होंने का कि बर्ति एजनसिया बर्ति परिकरियां में लगने वाले समय को कम करने के लिए कम पदों की बर्तियों को एक साथ आयोजित करने पर भी विचार करें उन्होंने का है कि अक्सर देखने में आता है कि एक जैसे कि मैंने अभी आपको बताया पटवारी बर्ति परिक्सा उनके लिए अलग-अलग परिक्षाओं को आयोजित किया जाता हैं जिससे समय शादना और सरम का नुक्षान होता है साथ ही student को भी परिक्षानियों को शामिना करना पड़ता है उन्होंने इससे देखते वे समान पदों के लिए समान पतरता लागू करने के लिए नियम में सर्लिकलन और एक रूपता प्रेंच उसके प्रति क मुआ करने का आगे शरमा ने का है कि जिन भरतियों की परीक्षा आयोजित हो चुकी है उनके परिणाम जारी करने और 10वे सत्यापन का कारे विबागों के इसृपर तवरित गती से किया जाए यहने कि जिन वर्थी परिक्सा है आयोजित हो चुकी है तो उनका रिजल्ट भी जल्दी जारी किया जाए रिजल्ट बोर्ड द्वारा जारी किया जाता है अधिनस्त बोर्ड या रिपेसी द्वारा जारी किया जाता है और दस्तावी सत्यापनलकारे जो विबाग दورा है वो जल से जल्द किया जाए उन्हों ने विबीन कार्णों से नियाले में लंबिद बरती परकरणों में विबागों की और से परभावी पेर्वी किये जाने के निर्देश दिये ताकि इन परकणों का समय पर निस्तारा नहों सके जो नियाले में लंबित बर्तिया जैसे कि आप देख सकते हो सूचना से बर्ति परिक्सा का जो रोक लगी है फाइनल रिजल्ट पर उस पर आप फैसला आएगा और इन परतियों को जल्दी कंप्लिट कीजिए ऐसा CM भजनलाग सर्मा का कहना है अब मैं आप से बात करूँगा जैसा कि आपको मालूम है मैला अंगनवाडी परति परिक्सा का रिजल्ट आ चुका है लेकिन अभी तक DV नहीं हुई है मैला परिवेशक बरति परिक्सा तो इन दोनों का भी DV विभाग द्वारा किया जाएगा और बजनलाग सर्मान का तो कहना यही है कि दस्तावे सत्यापन का जो कारे है वो विभाग अपने अस्तर पर जल्दी करवाएं ताकि बरति परिक्से हैं वो जल्दी कंप्लेट हो सके अब आपके जो 15 तारीको है वो कौन-कौन सी 4 बरति परिक्साओं के रिजल्ट आने वाले है उसके बारे में जानकरी देने जा रहा हूँ और एंसर की जैसे कि आप सभी ने देखा ही होगा दस तारीको अधिनस्त बोड के अध्यक्ष आलोप राजी ने ट्वीट के माधिम से बताया था कि रीट लेवल टू के एक या दो रिजल्ट 15 अक्टुमबर को जारी करने का प्रियास है यानि कि जो चार परिणाम है उनमें से दो तो आपके रीट लेवल टू के जारी होंगे पन्दरा तारीको रीट लेवल टू के परिणाम जारी किये जाएंगे इसके अलावा और कौन सा परिणाम जारी होगा आप देख सकते हैं होस्टल सूपरिडेंड ग्रेड सेकिंड सोसियल जस्टिस इंपावर्मेंट डिपार्टमेंट परिक्सा जो की अठाई जुलाई को आयो जित हुई थी उसकी फुल मेरिट यानि पी डीवी रिजल्ट भी 15 अक्टुमबर को जारी करेंगे यानि की आप होस्टल सूपरिडेंड जो की आपके अठाई जुलाई को पेपर आयो जित हुआ था उसका भी रिजल्ट 15 अक्टुमबर को आएगा इसमें कट ओफ नहीं बताई जाएगी जैसा की आपने मैला प्रिविश्य का देखा होगा इसमें आपका कट ओफ नहीं बताई जाएगा और उस मेरिट लिश्ट के आदार पर आप अपना डीवी बी चेक कर सकते हो कि कितनी रेंग तक के लिए आपका सेफ स्कोर है और वो जैसी रेजल्ट आएगा मैं आपको इस YouTube चैनल पर बता दूँगा इसलिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन भी ओंडर किये ताकि जब भी मैं नए वीडियो लेकर हूँ सबसे पहले आपके पास पहुंचे और चौथा रेजल्ट है वो आपके entity परिक्षा का pending result रहे गया है वो आपके 15 अक्टूंबर को जारी किया जाएगा कब किया जाएगा जारी 15 अक्टूंबर को अब answer की और भरती परिक्षाओं को calendar की बात करें तो भरती परिक्साओं का जो कैलेंडर था वो भी आपके 14 या 15 अक्टुम्बर को जारी किया जाएगा जिसमें आपके अधिनस्त बोड द्वारा दिसंबर 2025 तक जितने भी पेपर आयोजित करवाए जाएगी उन सब की डेट दे रखी होगी अब रीट जैसे कि आप सभी को मालूम है पातरता का आपने देखा ही होगा जनौरी के दूसरे पकवाडे में आयोजित की जाएगी तो इस भरती कलेंडर से हमें ये भी पता चल जाएगा कि रीट मैंस का जो एक्जाम है वो क्या 2025 में होगा या नहीं होगा क्योंकि अगर होगा तो कलेंडर में डेट आजाएगी क्योंकि अधिनस्त बोड की अधिकस आलोक राजी ने पहले भी कहा था कि दिसंबर 2025 तक जितनी भी एक्जाम होगी उन सभी भरती परिक्षाओं के कलेंडर जारी कर दी जाएगे और रीट मेंस के एक्जाम में वो अधिनस्त बोड ही करवाएगा एंसर की कौन-कौन सी भरती परिक्षाओं की 15 तारी को जारी होगी तो इस पर आप देख सकते हैं या इस परश्टूप से लिखावा परिश्यक मुईला अधिकालिता परिक्षा जो की आपके 7 सितंबर को आयो जित हुई थी इसकी प्रोविजनल एंसर की ये वो भी आपके 15 अक्टूमबर को जारी होनी की संभावने ने की 15 अक्टूमबर को एंसर की जारी कर दी जाएगी और इसके अलावा होस्टल सूप्रिडेंट माइनर्टी डिपार्टमेंट जो की आपको मालूमें CBT बेस पर एकजाम आयो जित हुआ था 30 अगस्त को इसकी भी जो एंसर की है वो 15 अक्टूमबर को जारी कर दी जाएगी अब और भरती परिक्सा हैं और डिवी हैं उनको लेकर भी मैं आपको बता देता हूँ जैसे की आपको मालूमें CET ग्रेजिशन भरती परिक्सा जिसका आयो जिन हो चुका इसकी एंसर की आपके अक्टूमबर के लाश्ट विक तक आने की संभावना है ऐसा अधिनस्त बोर हैं आपके CET ग्रेजिशन की हुई है उसकी भी एंसर की आपके अक्टूमबर के लाश्ट विक तक आ रही है तो इस टैनों की तो फिर नौमबर में ही आने की संभावना हैं डिवी की बात करें तो डिवी में जैसा की आप सभी को मालूमें CHO बढ़ती परिक्सा की डिवी उफलाइन सुरू हो रही है 16 अक्टूमबर से लेकर और जिसने पर्थम चरण में 2000 केंडिडेट को सामिल किया जारा है, और पहला चरण 16 अक्टूमबर से लेकर 29 अक्टूमबर तक विबाग द्वारा डिवी किया जारा है और बाकी के बच्चे जो केंडिडेट है लग कोई अपडेट नहीं आई है सूचना सा एक बढ़ती परिक्सा की बात करें तो आपको पहले भी बता दिया था कल भी मैंने बता था कि सूचना सा एक बढ़ती परिक्सा में विबाग को कुछ सूचना है चाहिए जो कि बोड जल्दी सौप देगी और उसके बाद विबाग है वो डोक्यूमेंट वेरिपिकेशन को लेकर सूचना जारी कर देगा और इसके लिए स्कूरूटिनी फॉर्म अब जल्दी आपके अधिनस्त बोड दुआरा SSO ID माध्यम से फिल करवा दिये जाएंगे और जैसे आपका लिंक एक्टी होगा मैं आपको इस YouTube चैनल पर बता दूँगा step by step process करके कि किस तरह से आपको आपने स्कूरूटिनी फॉर्म में डोक्यूमेंट अप्लोड करने हैं इसके अलावा जो आपके भरती परिक्सा हो चुकी है जिनका DV जैसे कि आपको मालूम है संगणग बरती परिक्सा का DV कंप्लेट हो चुका है agriculture supervisor का DV भी कंप्लेट हो चुका है तो इनकी अभी तक board को report वापस नहीं सौपी गई है जैसी board को report सौप दी जाएगी आपका final result भी है वो जारी कर दिया जाएगा GNM की भी DV हो चुकी है लेकिन अभी तक इसकी भी report नहीं आई है A&M की DV अभी तक सुरूर नहीं हुई है अभी CH-ो की चल रही है उसके बाद देखते हैं विबाग दोरा A&M को लेकर भी update आते हैं आपको बता दिया जाएगा और junior account rate बर्थी परिक्सा की बात करें तो इसकी DV जैसा कि आप सभी को मालूम है 25 अक्टूंबर को complete हो जाएगी और 5 नौंबर को court का क्या फैसला आता है उस पी ही depend करता है कि final result आपका कब तक आएगा तो ये थे आपके बर्थी परिक्साओं से जुड़ी result और DVC related update वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें चनल जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि आपको इस यूटिक चनल पर इसी तरह राजिस्तान एग्जामित से जुड़ी पलपल की update देखने को मिलेगी और इसके अलाबा अगर अभी तक आपने हमारा टेलिग्राम ग्रूप जोइने किया तो लिक रिंचे डिस्क्राइबशन में दिया हुआ आप जाके जोइन कर सकते हो